Parvati के पति तुम्हें हम नमन करें हर बार, कृपा दृष्टि निक कीजियो मेरी नाव लगइयो पार। आदरणीय उपस्थित हमारे समस्त श्रोता बंधु, आइए देखते हैं विप्र सुदामा के बारे में। ये प्रसंग जो श्रीमद् भागवत कथा से लिया गया है। विपरीत मन के पुत्र सुदामा जो जाति से ब्राह्मण थे, गुरु सांदीपन के आश्रम में विद्या अध्ययन कर रहे हैं भगवान कृष्ण के सहपाठी बनकर के। तो एक दिन गुरु पत्नी ने भगवान कन्हैया से कहा है, लाला, गुरु पत्नी बोली मोहन से, मेरे लाला तनिक इधर आ, और घर में ईंधन को ना मनाए कछु लाला द्वारा बतला। जवाब दिया है, लाला ईंधन नहीं है घर पे, जिसके कारण भोजन भी नहीं बन पाया है। भगवान कन्हैया बोले के सब बोले चिंता क्या है, के सब बोले चिंता क्या है, जंगल से तोड़े लाता हूं। विप्र सुदामा संग मेरे संध्या तक लौटाया हूं। जवाब दिया है, मैया इसमें चिंता वाली कोई बात नहीं है, सुदामा भैया हमारे साथ में है, हम जा रहे हैं, जाकर के लकड़ियां ले आएंगे। और उसी समय आगे बढ़े हैं भगवान, तो इशारा देकर के गुरुपत्नी ने ब्राह्मण सुदामा को अपने पास में बुला लिया। भैया कि गुरुपत्नी ने अरबी विप्र सुदामा भली भांति समझायो, पास बुलाओ है सुदामा को, पोटली में चावल बांध करके दिए, लाला दोनों भाइयों को भूख लगे तो जंगल में खा लेना।
गुरु पत्नी ने अरबी सुदामा भली भांति समझायो, थोड़े से चना बांध के, थोड़े से चना बांध के पोटली में पठायो। महाराज चना पोटली में बांध दे, लेना लकड़ियां कृष्ण सुदामा घर से विदा किए। और बंसी वाले श्यामा नजर तेरी जग से न्यारी है, और मुरली वाले श्यामा नजर तेरी जग से न्यारी है, जग से न्यारी है कन्हैया जग से न्यारी है। और बंसी वाले श्याम नजरिया जग से न्यारी है। उसी समय चना लेकर के चले हैं, जंगल में गए हैं और जंगल में जाकर के ब्राह्मण सुदामा नीचे लकड़ियां एकत्रित कर रहे हैं। भगवान कृष्ण पेड़ से लकड़ियां तोड़ करके गिरा रहे हैं, लेकिन नतीजा यह हुआ, लकड़ी लाने में उन्हें तभी हो गई शाम, और पानी भी पड़ने लगा, लौट न पाए श्याम। वो माह का महीना, घोर काली अंधियारी रात, वृक्ष के तले दोनों कुमार सर्दी से सिकुड़े जाते हैं, ठंडी बयार के झोंकों से बेचारे कांपे जाते हैं। पानी बरस रहा है। गुरु की आज्ञा का पालन करने के लिए तीनों लोगों के नाथ जंगल में ठिठुर रहे हैं।
जो चना सुदामा बांधे था वो मन मोहन को दिए नहीं। अब धीरे धीरे चबन लगो, कछु खेल प्रकट बन किए नहीं। चना वाली पोटली उठाई है और सुदामा धीरे धीरे चना चबने लगा। लेकिन चना कोई ऐसी चीज नहीं होती है श्रोता बंधुओं कि तुम चबते रहो, पड़ोसी को मालूम भी नहीं पड़े। भगवान कन्हैया ने जब कटकट की आवाज सुनी है तो सवाल किया शिवम कि मोहन ने कटकट शब्द सुना, बोले भैया क्या खाता है। मोहन ने कटकट शब्द सुना, बोले भैया क्या खाता है, कछु होई तो निकमो को दे दे। हाँ, हाँ, कछु होई तो निकमो को दे दे, भूखन दम निकला जाता है। जो ये बात कही, जवाब दिया सुदामा भैया जब से तुम आए हो तब से हम भी आए हैं। क्या खा रहे हो? जवाब दिया है हमारे पास में क्या रखा है। झूठ बोले ब्राह्मण सुदामा और जवाब दिया है कि मेरे पास में कुछ नहीं है। सर्दी से दांत बज रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि हम कुछ खा रहे हैं। कपटी बोला क्या रखा मेरे दांतन को ठंड सतावे। भगवान से झूठ बोला। कपटी बोला क्या रखा मेरे दांतन को शीत सतावे, और इसीलिए खाए जैसो तो कट कट शब्द सुनावे।
महाराज भेद सब समझ गए गोपाल, सोच लई अपने मन मेरा तू ही गया कंगाल। गुरु से कपट मित्र से चोरी उनको ठिकानो लगी है ना। गुरु से कपट मित्र से चोरी उनको ठिकानो लगी है ना। गुरु से कपट मित्र से चोरी उनको ठिकानो लगी है ना। जवाब दिया है ब्राह्मण सुदामा, तुम थोड़े से चनों के लिए हमसे झूठ बोल रहे हो, तुम्हें इसका परिणाम जरूर भुगतना पड़ेगा। और धीरे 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 नतीजा ये हुआ है, घर पे चले आए और घर पे आने के बाद में गुरुपत्नी से भोजन मांगा है कन्हैया ने, तो बोली लाला तुम्हें बहुत भूख लगती है, है? तुम्हारे साथ में सुदामा गया था, अभी तक भोजन नहीं मांगा है, तुमने चना नहीं खाए। बोले मैया चना कहाँ थे? क्या मतलब? इसका मतलब यह है कि ब्राह्मण सुदामा अकेले चना खा गया।
गाड़ी को नहीं दे रहे हैं।
कोई बात नहीं ब्राह्मण सुदामा, अब तो फंस गए तुम उस चंगुल में जो गुरु से कपट करता है, मित्र से चोरी करता है, वो दरिद्र हो जाता है या कुष्ठ रोग हो जाता है।
देखने में तो बता महाराज, सही बात है।
उसी समय सज्जनों नतीजा ये हो गया, बाबा तुलसीदास जी कहते हैं रामायण में, अरे गुरु से कपट मित्र से चोरी, कहे होए निर्धन कहे होए कोड़ी। और जैन मित्र दुख होए दुखारी, और यू नहीं बिलोकत पातक भारी, नहीं बिलोकत पातक भारी, नहीं बिलोकत। जैन मित्र दुख होए दुखारी, और ओ नहीं बिलोकत पातक भारी। जो अपने मित्र के दुख को देख करके दुखी नहीं है वो मित्र नहीं है। अपना दुख गिरि रज कर जाना, और मित्र का दुख रज मेरु समाना। अपने पहाड़ जैसे दुख को मिट्टी के कण के समान समझे, मित्र के छोटे से दुख को पहाड़ जैसा समझे, वो मित्र है। लेकिन कैसे ही कलयुग के मित्र ऐसे ही, हम तो ये कहते हैं कि आज के मित्रों से बचे रहो तो दुश्मन कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा।
कैसे मैं कर
है?
अरे कलयुग के मित्र ऐसे मिल मिल के घात करें, तुम करो नेकी फिर बेपति तुम्हारे साथ करें, माल मारे जाल डारे, हानि दिन रात करें, ठगई के काजे बड़ी मीठी मीठी बात करें। कितना बदल गया समय अब तो, है? पहले के थे मित्र जिनने मित्रों की सहाय की, आज के ही मित्र जिनने मित्रों की बुराई की। तुमने बुराई के बदले जो भलाई की, तुमने की भलाई मैंने तुम्हारी से लड़ाई की। समय बदल गया है, लोगों के ख्याल बदल गए, विचार बदल गए। सोहे कलयुग महाराज जगत में हो, आ रहे कलयुग महाराज जगत में, कैसा तुम अन्याय कर रहे। कहते कहते हम भी थक गए। आ रहे कलयुग महाराज जगत में, हे कलयुग महाराज जगत में, कैसा तुम अन्याय कर रहे। कहते कहते हम भी थक गए। बदल गया है समय। सुदामा को भगवान ने श्राप नहीं दिया था, ये बात गुरुपत्नी ने कही। उधर भगवान श्याम सुंदर उन्होंने 64 दिन में 64 विद्याओं का अध्ययन किया है और 64 विद्याओं का अध्ययन करने के बाद जब ये द्वारिका के लिए चले हैं, और द्वारिका के लिए जब चले हैं तो ब्राह्मण सुदामा इतने शर्मिंदा हो गए कि विदाई के समय भी नहीं आए।
मेरा ना कपड़ा धोए पहले हम
तो भगवान अपने मित्र से खुद मिले और जवाब दिया, भैया अगर तुम्हारे सर पर कोई आपत्ति, कोई मुसीबत आ जाए तो आप हमारे पास चले आना। इसे कहते हैं मित्र। है? भगवान कृष्ण कृष्ण चंद्र नित कर्म से भय द्वारिका राज, वो दाने को हो गया घर घर का मोहताज।
Dwarika में जाकर के भगवान द्वारिकाधीश बने हैं। ब्राह्मण सुदामा की जब विद्या अध्ययन पूर्ण हुआ है तो वो भी अपने घर पे चले आए। सुदामा की शादी हुई, जिनकी पत्नी का नाम था सुशीला, जिन्हें भामिनी भी कहते हैं। अब तो घर पे बच्चे हैं, लेकिन सुदामा के ऊपर दिन प्रतिदिन गरीबी आती चली गई और इतनी गरीबी आई, इतनी गरीबी आई, मजबूर होकर के ब्राह्मण सुदामा भीख मांगने के लिए मजबूर हो गए। इसीलिए कहते हैं कि नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का, क्योंकि सदा ना रहा है जमाना किसी का। क्या दशा बन गई। इसी श्राप बस विप्र को पड़ी मांगनी भीख, और एक कपट ने कर दिया उन्हें लाख सैनिक। कितनी गरीबी। अब तो बेचारे द्वार द्वार हो दाता दाता चिल्लाते हैं, पर किसी रोज भी जी भर के वो आटा दाल न पाते हैं। यदि मठा मिले तो नमक नहीं, यदि नमक मिले तो मठा नहीं। दो घर मांगे 10 घर मांगे, लोटा भर आटा मिले नहीं। इतनी गरीबी है सर पे, 6-6 दिन हो जाते हैं भरपेट भोजन नहीं मिलता है, भोजन नहीं मिलता। ऐसा सौभाग्य न हुआ कभी न रजाई भी मिल पाई हो। ऐसा जाना न गया कोई सर से पैर तक रजाई हो।
यदि सर ढाका तो पाँव कड़े, यदि पाँव कड़े सीना निकला है, से ही जीना जीना में जी ना निकला मरना निकला। ब्राह्मण सुदामा के ऊपर इतनी गरीबी है, लेकिन फिर भी कोई कलेश नहीं, कोई चिंता नहीं। किंतु सुदामा विप्र को थी न तनिक परवाह, शांति और संतोष से करता था निर्वाह। बड़े खुश हैं। लेकिन एक दिन भामिनी सुदामा के पैर दबा रही थी और रोते रोते सुदामा की
ऐसा कौन है?
पैरों पे जब आंसू गिरे हैं तो सुदामा उठ करके बैठ गए। जवाब दिया, भामिनी क्या बात है? सुदामा की पत्नी भामिनी कहने लगी है, श्रीमन विचार केवल इतना कर रही हूं, समझ में नहीं आता है ऐसे कौन से पाप हमसे बन गए जो भरपेट भोजन नहीं मिलता है। तो सुदामा को पुरानी याद आई और जवाब दिया है, बहन, जवाब दिया है, भामिनी दोष तुम्हारा नहीं है, दोषी तो हम हैं। आज जो द्वारिकाधीश बने बैठे हैं वो हमारे बचपन के मित्र हैं, कर्मों का खेल है, वो अपने कर्मों से राजा और मैं द्वार द्वार का भिखारी। भामिनी हम गुरुकुल में जब पढ़े तो कृष्ण मेरो सहपाठी है, गुरुकुल में जब पढ़े एक दिन गए लेन लकड़ी, गुरु मैया ने चना दे। बाई बाप सयोरी प्यारी हम दीन गरीब भय। बोले हैं ब्राह्मण सुदामा भामिनी, एक दिन गए लेन लकड़ी, गुरु मैया ने चाबिले, मोसे नीच निठुरनी प्यारी अकेले चाबिले। मोहन ने पूछी का खाई रहो, मैंने उलटे जवाब दे, जाई पाप से और प्यारी हम दीन गरीब भय।
आएगा बुढ़ापो देह पे हाथ में पकड़ी लाठी है, हम गुरुकुल में जब पढ़े कृष्ण मेरो सहपाठी है, गुरुकुल में जब पढ़े। जो ये बात सुनी है तो भामिनी कहने लगी, श्रीमन यही तो मैं सोचती रहती थी, भला ऐसा कौन सा पाप बन गया जो भोजन तक नहीं मिलता है। अब बताइए, तीनों लोकों के नाथ भगवान, उनके साथ में तुमने धोखा किया, तो कोई बात नहीं है, अगर भगवान श्रापकारी हैं तो वो श्रापहारी भी हैं। धन दौलत मांग करके कुछ मत आना, केवल उनके पास चले जाओ, अपनी गलती की क्षमा मांग करके चले आना। जो इतनी बात सुनी है तो सुदामा मना करने लगे हैं, भामिनी वो बहुत बड़ा राजा है, कहीं उसने हमें पहचानने से इनकार कर दिया तो मेरी गरीबी का अपमान हो जाएगा। तो भामिनी कहती हैं, ऐसा करो, मेरी बात मानो और चले जाओ द्वारिका लो।
बहनी की चूते आता रहा।
अरे समझाते भामिनी नारी, और मेरे पिया द्वारिका जइयो, मेरे पिया द्वारिका जइयो, मिले श्री कृष्ण से अइयो, मेरे ओ मेरे पिया द्वारिका जइयो, मिले श्री कृष्ण से अइयो, सारी विपत्ति हरे करतार, मेरे पिया द्वारिका जइयो। बेदीनन के हितकारी और हरे विपत्तियां सारी, दीनन के हितकारी और हरे विपत्तियां सारी तुम्हारी नाप लगे बापार मेरे पिया द्वारिका जइयो। भामिनी कहने लगी है तो सुदामा मना कर रहे हैं, हम नहीं जाएंगे। तो भामिनी समझाती है, महाराज मैं अपने लिए नहीं कह रही हूं, मैं अपने लिए नहीं कह रही हूं, मुझसे ये तुम्हारा दर्द देखा नहीं जा रहा है, तुम चले जाओ, चले जाओ ना, मेरी बात मानो। तो को दो जो की दरिया मिलती तो शक्कर पे नियत लाती, अरे हम जाओ ठंड सहो करती, पति तुम्हें रजाई मिल जाती। मैंने ये भी देखा है कुछ खाने को नहीं बचता है तो पानी पीकर के संतोष कर लेते हो, सर्दी के महीना में ठिठुरते रहते हो, देखा नहीं जाता है नाथ, चले जाओ, चले जाओ ना। तो की दरिया मिलती तो शक्कर पे नियत लाती, ए हम जाओ ठंड सहो करती, पति तुम्हें रजाई मिल जाती। जब श्री कृष्ण से हेतु सुने, एक गिरधारी से हेतु सुने, मैं तो उन्हीं के द्वारा पठाती हूँ, जिन पे संसार की आशा है मैं तो उन्हीं से आशा लगाती हूँ। जवाब दिया है चले जाओ, कुछ मांग करके मत आना, केवल गलती की क्षमा मांग करके चले आना।
कोई दिक्कत ना है।
सुदामा मना करने लगे हैं, भामिनी हम नहीं जाएंगे, और जाने को अगर चला भी जाऊं तो एक नियम होता है। अब नियम क्या होता है? नियम यह होता है कि गुरु के यहाँ, मित्र के यहाँ और पिता के यहाँ जब जाओ तो खाली हाथ नहीं होने चाहिए। बोले ही ब्राह्मण सुदामा करियो कि गुरु पिता मित्र के घर यदि कोई जावे, भामिनी गुरु पिता मित्र के घर यदि कोई जावे, तो छोटी मोटी भेंट संग ले जावे। मेरी नार भेंट बिना हुई रही है रानी, का हरि को ले जाए मेरी प्यारी, का प्रभु को ले जाए, पास में कौड़ी नहीं कानी। प्रबोध जा विपता थोड़े दिन की पातरिया, काटे से कट जाइए खिलौआ। थोड़े दिन की पातरिया, काटे से कट जाइए विपता। आर काटे से कट जाइए जा विपता, बाटे से बट जाइए यमजा। थोड़े दिन की पातरिया, काटे से कट जाइए विपता। भगवान कन्हैया के पास चले तो जाएं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे पास में देने के लिए भेंट में कुछ नहीं है। तो भामिनी कहने लगी है, महाराज अगर ऐसी बात है तो मैं चली जाती हूँ, कुछ लेकर के आऊंगी, केवल तुम जाने के लिए तैयार हो। तो भामिनी चली कि पति आज्ञा पर लाचार भई, मांगन को दुखिया चल दीनी। पति आज्ञा पर लाचार भई, मांगन को दुखिया चल दीनी। काऊने न भेंट उधार दई, जब नाई सबने कर दीनी। किसी के द्वार पे जाते हैं तो केवल एक ही बात सुनने को मिलती है कि परों ले गई और आज फिर आएंगे।
रीत हाथन घर को लौटी, सब उड़ रहे हो सब बेचारी के। बिगरी में नाई कोई साथ दे तो सब करत रहे लाचारी के। अब होए मन में मनई नवामिनी मांगन को जावे। अरे होए मन में मनई नवामिनी मांगन को जावे। अरे ऐसी गरीबी भ्रात पे सनाई कोई जावे। अरे तब एक सखी कई गई, किस कारण से बहनी सकल तेरी को मिलाई गई। तब एक सखी कयाई गई। एक गरीब पड़ोसन ने जवाब दिया है, भामिनी क्या बात है, चेहरा ये मलिन काहे को है? तो सारी कहानी बताई है कि मेरे पति कृष्ण से मिलने द्वारिका जा रहे हैं, मैं पूरे गांव में घूम के आई लेकिन दो मुट्ठी दाने मोए काऊ ने ना दे। तो वो कहने लगी है गरीब पड़ोसन, बहन मेरे भी पति कहीं से चावल लेकर के आए थे, मैंने उसमें से कुछ बना भी लिए हैं, चल देखती हूँ घर पे चल करके। और जब घर पे गई है तो 3 मुट्ठी चावल जब मिले हैं, उन्हें देख करके भामिनी रोने लगी। तो वो गरीब पड़ोसन कहने लगी है, बहन रो नहीं, अरे इन्हें तुम घर पे ले जाइयो, मैं प्रेम बस भगवान भेंट न हरि की पठबइयो। इन्हें तुम घर पे ले जाइयो री, इन्हें तुम घर पे ले जाइयो, प्रेम बस भगवान भेंट न हरि की पठबइयो। भामिनी दिल में खुशी भई, आंगन में दो मुट्ठी चावल उनको फूक रही, फटे से कपड़ा में बांध दे रे, फटे से कपड़ा में बांध दे। विप्र सुदामा के हाथन में चावल तुरंत दे। ब्राह्मण सुदामा फटे से कपड़ा में चावल लेकर के चलने लगे हैं और जब चले हैं तो भामिनी ने जवाब दिया है, नाथ जा रहे हो, जल्दी लौट करके आना, क्योंकि तुम्हारे बिना कोई दूसरा नहीं है सहारा। और जा रहे हो तो जाकर के कि मेरी श्याम से नमस्ते कहियो, उन्हें संग लिबाई ले आइयो। मेरी श्याम से, मेरी श्याम से नमस्ते कहियो, उन्हें संग लिबाई ले आइयो। मेरी श्याम से चल दिए चावल दबा के, चल दिए चावल दबा के, द्वारका जाने लगे। चल दिए चावल दबा के, धीरे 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 ब्राह्मण चल भय कर श्याम सुगर की याद भाई मेरे श्याम सुगर की। धीरे धीरे ब्राह्मण चल भाव कर श्याम सुगर की याद रे कर श्री कृष्ण की। पाई बिबाई फट गई आगे को पैर बढ़ाई रहो, आगे को पैर। कदम कदम पे मुरलीधर के चरणन शीस झुकाई रहो तो चरणन शीस। भगवान कन्हैया के पास के लाए जब सुदामा चले हैं, दशा वो बन गई कि पैरों में जूते नहीं है के सब। अरे पाई बीमाई फटी विप्र के नंगे पाए नो धाए, यानी पाई बिबाई फटी विप्र के नंगे पाए नो धाए। चलते चलते आज सुदामा एक महान वन में आए। वृक्ष तले गए बैठे सुदामा गोविंद के गुण गाए। और कुतज के द्वार कन्हैया तेरे ही द्वारे आए। अरे अब सुध लला बंसी मारे, अब सुध लला बंसी मारे तेरो गही लोटा। लोचा गोंडा नाम धरा दे बेईमान बनाए दे टोटा। ब्राह्मण सुदामा उसी जंगल में सोचा है थोड़ा विश्राम कर लें, और उसी समय सुदामा को नींद आ गई। भगवान कन्हैया देख रहे हैं, आज तो मेरे बचपन का मित्र आ रहा है। और सुदामा को सोता हुआ देखा है तो भगवान ने योग माया से सुदामा को उठा करके द्वार पर लिटा दिया। और जैसे ही सुदामा के नेत्र खुले, विचार करने लगे, भाई हम कहाँ आ गए, यहाँ तो बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे महल हैं। द्वारपाल से पूछा है, भैया ये कौन सा नगर है? द्वारिका। चलो अच्छा हुआ जो हम द्वारिका में आ गए। कन्हैया कहाँ है? क्यों? बोले हम कन्हैया के मित्र हैं। द्वारपाल हंसने लगा, जवाब दिया तुम्हें पता नहीं है भगवान के मित्र आते हैं, बड़े बड़े विमानों पे बैठ करके आते हैं, और तुम्हारे पैरों में जूते तक नहीं है, सर पे पगड़ी नहीं है, और भगवान को अपना मित्र कहते हो। दूसरा पहरेदार कहने लगा है, भैया क्यों लगे हो इस ब्राह्मण से, भाई हमारा काम ही है कि अब बाहर की बात अंदर तक पहुंचाएं। हे ब्राह्मण देव आप यहीं ठहरो, हम गए और बहुत जल्दी वापस आ रहे हैं। द्वारपाल भागा, भगवान के पास पहुंचा, दोनों हाथ जोड़े, हे दीन बंधु दरवाजे पर एक ब्राह्मण खड़ा है, दीन गरीब है। बोला, विनय सहित बर विप्र से मिलो चतुर दरबान, मोहन से जय के कही हे दीन बंधु भगवान। दरवाजे पर एक दीन गरीब ब्राह्मण खड़ा है, पैरों में जूते नहीं है, वस्त्र नहीं है, पगड़ी नहीं है, और बोला, द्वारे पे खड़ा एक विप्र, घर का कुछ नहीं ठिकाना है, वो मटिया मैली धोती है, बको कुर्ता फटा पुराना है। कैसी दशा है उसकी, पनही भी नहीं पगड़ी भी नहीं, सब इतना देह पैजामा है, और वाप को नाम पता बतु है, ब्राह्मण को नाम सुदामा है। जो ये बात सुनी सुदामा, सुदामा मेरा बचपन का मित्र, मेरा भाई, ये सुना है तो भगवान भागे।
हाँ ये दवाई
इतना समय भी नहीं मिला जो दौड़ करके जूते पहन लेते, नंगे पैर भागे। द्वारपाल देख रहा है कि ये हो क्या रहा है भाई।
दवा दो हाथन
इधर से भगवान भाग रहे हैं और भगवान को आता हुआ देखा है तो सुदामा भी लाठी टेकते आगे बढ़े, लेकिन नतीजा ये हो गया, अरे दोनों दौड़े दोनों झपटे, अरे दोनों दौड़े दोनों झपटे, ये प्रेम सहित अब कौन मिला, ये कहना बहुत असंभव है, दोनों में पहले कौन मिला।
भगवान ने अपने मित्र सुदामा को गले से लगा लिया और गले से लगाने के बाद वहां पर बिठाया है राज सिंहासन पे, जो भगवान के अलावा कोई नहीं बैठता था। और एक बात कही, भैया तुम्हारी ये दशा बन गई, तुम हमारे पास में क्यों नहीं आए? तो जवाब दिया है, हम तो आज आते लेकिन क्या करें, हम तो आज भी नहीं आ रहे थे, वो तो तुम्हारी भाभी नहीं मानी इसलिए भेज दिया। तो जवाब दिया, तुमसे अच्छी तो हमारी भाभी है जो भेज तो दिया, तब तो हमारे लिए कुछ भेंट में भी दिया होगा। अब चावल वाली पोटली सुदामा ने दबाई, सोचने लगे इतना बड़ा राजा है कैसे चावल देंगे, बड़ी लाज लगेगी, छोड़ो नहीं देते। और उसी समय सज्जनों सुदामा वो चावल वाली पोटली जब दबाई है और जवाब दिया, भैया क्या रखा है, 6-6 दिन हो जाते भोजन तक नहीं बनता है। कन्हैया सोचने लगे कर्म सब हो गए लेकिन पुरानी आदत ना आ गई है? कोई सुधार ना है। वो चावल वाली पोटली छीनी और भाभी के भेजे हुए तंदुल बड़े ही प्रेम से चबने लगे हैं भगवान। कि श्री कृष्ण जी के मित्र मिलने सुदामा, श्री कृष्ण जी के मित्र मिलने सुदामा, ओ पहली मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, ओ पहली मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, दे दो एक लोक मिलने सुदामा। श्री कृष्ण जी के मित्र मिलने सुदामा, दूसरी मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, हो दूसरी मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, दे दे दुई लोक मिलने सुदामा।
तीसरी मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, हो तीसरी मुट्ठी भर लीनी श्याम भर लीनी, रुक्मिणी गहो हाथ मिलने सुदामा, हो श्री कृष्ण जी के मित्र मिलने सुदामा, श्री कृष्ण जी के मित्र मिलने सुदामा। ब्राह्मण सुदामा को दो मुट्ठी चबने पर दो लोक दे दिए। तीसरी मुट्ठी चबने वाले थे, रुक्मिणी ने हाथ पकड़ लिया।
मौसम बनो
एक भिखारी को तीनों लोक देने के बाद क्या खुद भीख मांगोगे? इन ब्राह्मणों के लिए तुम्हारे मन में अभी भी इतनी दया है? अरे भूल गए, भृगु ने तुम्हारे सीना में लात मारी थी, वो चिन्ह अभी तक मिटे नहीं है। और भगवान ने जो इतनी बात सुनी तो जवाब दिया है, रुक्मिणी तुम काहे को बोल रही हो भाई? तुम्हें पता नहीं है कि ब्राह्मण अगर पत्र लेकर के नहीं आते तो आज तुम भी ससपाल के घर में होते। तुम तो इन ब्राह्मणों की बुराई न करो।
काम बनाइए।
और उसी समय ब्राह्मण सुदामा के लिए विदा करने के लिए भगवान कन्हैया की 16,108 पत्नियां थीं, वो विदा करने के लिए आई। और जैसे ही आते ही सब औरतें देखी, सुदामा कहने लगे भैया हमारी समझ में जाए ना आते जो सब औरतें कहाँ जाती हैं? जवाब दो, कहाँ से आई है कन्हैया? इतनी औरतें इकट्ठी हुई कि कहाँ से आई हैं? कन्हैया कहने लगे जो कहूँ और से ना आई हैं, ये सब तुम्हारी छोटी भौजाई हैं। मतलब तो तूने कितने ब्याह करे? बोले गिन के देखो। जवाब दिए जो तो बहुत हैं। बोले ज्यादा कहाँ है, 16,108 ही तो हैं। अरे भाई, फिर विचार किया बड़ा राजा है तो बड़े सब काम है, हम तो एक ही के मारे द्वार द्वार फिरते हैं। फिर मन में विचार करने लगे सुदामा, 16,108 है और इतना बड़ा राजा है, अगर थोड़ी सी कृपा हो गई तो गरीबी दूर है।
हम्म।
थोड़ी देर के बाद में क्या हुआ कि सबसे पहले रुक्मिणी जी आई, दोनों हाथ जोड़े, जवाब दिया है दादाजी अब की बार आओ तो दीदी को साथ लेकर के आना, नमस्ते। सुदामा हाथ लगाई देख तो रह गए। फिर सोची हो सकते जो बड़ी हैं तासे कछ ना है तो जो छोटी हैं जो तो दी हैं। फिर जामवंती आई, जवाब दिया है दादाजी अब की बार आए और बहुत जल्दी चल दिए, अब की जरा आओ तो थोड़ा समय लेकर के आइएगा, नमस्ते। फिर सुदामा हाथ लगाए देखते रह गए। सोची जो बड़ो राजा ही तो होएगा वो, कल तक दूसरे के घर में दही दूध माखन खात रहो, कहू दे सकते हो जो कस, कोई बात नहीं। जवाब दिया है कन्हैया अगर एक दो होए तासे हम नमस्ते करें, सबसे अगर नमस्ते करते रहे तो 6 महीना लगेंगे, हम जाए रहे, लेना एक न देना दो, सूखी नमस्ते नमस्ते। उसी समय चलते समय भगवान ने एक फूल दिया है और उस फूल को देख करके और झुंझलाए गए, ले अब जब फूल को ओढ़े के बिछाए के घरे ले जाए, हमने मना करी हम नहीं जाएंगे, लेकिन चले जाओ, चले आए। अब फूल देख करके झुंझला गए तो जवाब दिया और कन्हैया अगर तुमने हमें अपनों को दो हो तो अपनों वापस करो। बालापन के मित्र हो कहा दे तुम्हें श्राप, और जो भगवान हमको दियो बस सो ही लीजिए आप। सोचे कि हम गरीबी दूर कर रहे हैं, गरीबी वापस कर रहे हैं, लेकिन वो दोनों लोग वापस हुए हैं भगवान के द्वारा जो दिए गए थे। और सुदामा जब वहां से चले आए और घर पे आए हैं तो क्या देखा है, भामिनी बड़े सुंदर बड़े सुंदर वस्त्र आभूषण पहने हुए हैं। सोचने लगे ऐसा लगता है कन्हैया तेरे पीछे तो मेरा परिवार भी चला गया कहीं, यहाँ तो बड़े बड़े सुंदर महल बने। तब तक भामिनी सामने आई, रो रहे थे सुदामा, ओरे गिरधारी तेरे पीछे मेरो कुनबा गो नसाई, और ऊपर से आवाज तबाई भामिनी ने दादा लगाई। सोचने लगे मेरा ही तो यहाँ पर झोपड़ी थी वो भी किसी ने हटा दी, बड़े बड़े महल बना लिए। और तब तक भामिनी ने आवाज लगाई, अरे ऊपर से आवाज तबाई भामिनी ने भ्रात लगाई, और पकड़ी अंगुरिया छिड़ियन छिड़ी जन ले गई अटा चढ़ाई। सुदामा पूछने लगे हैं भामिनी ये सब क्या है? तो भामिनी बोली है महाराज ये सब अपनों ही है, जब तुम चले गए उसके बाद में श्याम सुंदर आए थे और ये सब उन्हीं की कृपा है। अब तो कन्हैया को याद करके सुदामा बहुत रोए, प्रभु तुमने तो मुझे सब कुछ दिया है और हम तो तुमसे चलते समय भी ठीक से नहीं बोले।
इस तरीका से अपने भक्त सुदामा की गरीबी को दूर किया भगवान ने। महाराज भक्त की नैया लग गई पार, ए धन्य धन्य जगदीश तुम्हारी लीला अपरंपार। करे ले भजन भगवान का नुकसान नहीं होगा, राहत से मुलाकात हो हैरान नहीं होगा। हैरान नहीं होगा, हैरान नहीं होगा, राहत से मुलाकात हो हैरान नहीं होगा।